हरे कृष्णा। आज हम शुरू करेंगे भगवत गीता का अध्याय दो। तो पहला श्लोक 2.1। संजय ने कहा, करुणा से व्याप्त, शोकयुक्त, अश्रुपूरित नेत्रों वाले अर्जुन को देखकर मधुसूदन कृष्ण ने ये शब्द कहे। तो पहला अध्याय हमने जैसा देखा, शुरू में धृतराष्ट्र ने अपने सचिव संजय से प्रश्न किया कि युद्ध भूमि में, धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र में मेरे तथा पांडु के पुत्रों ने क्या किया। उसके बाद दुर्योधन ने दोनों तरफ की सेनाएं असेस की, फिर दोनों पार्टीज ने अपने अपने शंख बजाए और उसके बाद अर्जुन के कहने पर जब भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को दोनों सेनाओं के मध्य ले गए तो वहाँ पर अपने परिवार और मित्रों को देखकर वो बहुत दुखी हुआ और उसने उन सबको मारने के बाद जो इम्प्लीकेशंस, जो परिणाम सामने आ सकते हैं, उन पर चर्चा की। अब दूसरे अध्याय का जब शुरू हो रहा है तो यहाँ पर अगेन धृतराष्ट्र के सचिव संजय शुरू कर रहे हैं इस दूसरे अध्याय को, और वो बोल रहे हैं करुणा से व्याप्त, यानी पूरी तरह से करुणा भरी हुई है अर्जुन के मन में। ये कोई बहुत खराब लक्षण नहीं है। भक्त तो करुणा में होते ही हैं, भक्त तो दया में होते ही हैं। वो हर एक पर कृपा करने की कोशिश करते हैं, सबको बड़ी जल्दी क्षमा कर देते हैं। एक्चुअली करुणा कैसे आती है? करुणा आती है जब हम बहुत सॉफ्ट, है ना, बहुत सॉफ्ट हृदय के व्यक्ति होते हैं, शांत नेचर के, तो दूसरों के प्रति जल्दी दया करते हैं, उनकी हेल्प करने की कोशिश करते हैं, उनके दुख से दुखी होते हैं और सोचते हैं कि किस तरह से ये सब अच्छे हो जाएं, पूरा विश्व अच्छा हो जाए। तो ये करुणामय फीलिंग जो है, यही फीलिंग तो है जो बड़े-बड़े लोगों को इतना काम करवाती है, इतनी मेहनत करवा देती है, जो सोशल लाइफ में आगे हैं, क्योंकि वो करुणा से व्याप्त हैं। तो अर्जुन भी फिलहाल करुणा का प्रदर्शन कर रहे हैं और उनकी करुणा क्या है कि मूर्ख लोग यहाँ मरने के लिए आ गए हैं, तो मुझे इन पर दया आ रही है, मैं इनको मारना नहीं चाहता। ये नहीं समझते कि इनको पाप लगेगा, बट मैं तो समझता हूँ। तो करुणा से व्याप्त हैं, शोक युक्त हैं, दुखी हैं, अश्रुपूरित नेत्र हैं, आंखों में आंसू हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि कोई जस्टिफिकेशन है, लेकिन आप सोचिए कि वर्ल्ड का जो मोस्ट पावरफुल वॉरियर है, सबसे शक्तिशाली योद्धा, उसकी भी आंखों में आंसू हैं।
तो कभी कभार जैसे ये बातें सामने आती हैं कि भाई रोना तो जो है वो औरतों का लक्षण है, आदमी को तो रोना ही नहीं चाहिए या आदमी को तो रोना आता ही नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं है। अर्जुन से ज़्यादा शक्तिशाली तो कोई था नहीं, जब उसकी आंखों में आंसू आ सकते हैं तो इसका मतलब आंसू आना एक नॉर्मल बात है। तो अश्रुपूरित नेत्रों वाले अर्जुन को देखकर अब भगवान कृष्ण को लग रहा है कि समझाना ही पड़ेगा, ऐसे काम नहीं चलेगा। फिर आया श्री भगवान वाच। ये बहुत महत्वपूर्ण शब्द है भगवद गीता 2.2 में जो शुरुआत है। वैसे भगवान ने थोड़े से शब्द पहले अध्याय में भी कहे थे, लेकिन मुख्यतः यही पहला श्लोक माना जाता है भगवान श्री कृष्ण का, क्योंकि यहाँ पर प्रॉपरली भगवद गीता में लिखा गया है श्री भगवान वाच, यानी परम भगवान कृष्ण इस संदेश को, इस भगवद गीता को दे रहे हैं। ये भगवद गीता इसीलिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि यहाँ पर हमारी लाइफ के ऑल डूज एंड डोंट्स, क्या करना है क्या नहीं करना, ये स्वयं भगवान ने अर्जुन के माध्यम से हमें बताए हैं। डायरेक्ट भगवान के मुख से ये शब्द आ रहे हैं। हमेशा हम गंगा को महत्वपूर्ण मानते हैं जो भगवान के चरणों से प्रकट हुई है, तो ये शब्द भी कितने महत्वपूर्ण होंगे जो स्वयं भगवान के मुख से निकल रहे हैं। अगर आपको समय मिले तो भगवद गीता जरूर पढ़ें, इन शब्दों को भी अपने मुंह से स्वयं उच्चारित करें जो स्वयं भगवान ने कहे। तो अब हम ले रहे हैं कि भगवान ने क्या कहा। श्री भगवान ने कहा, हे अर्जुन, तुम्हारे मन में यह कलमश आया कैसे? सीधा, जैसे कहते हैं ना, सीधी बात नो बकवास। भगवान ने सीधा अर्जुन को बोल दिया कलमश, कूड़ा करकट। अर्जुन को मैं भी महसूस हो रहा हो कि मैंने कितनी अच्छी अच्छी बातें कही, परिवार कल्याण, अवांछित संतान, स्त्रियों की सुरक्षा, कुल धर्म, संस्कार, पुरखे, पतित, कितने टॉपिक्स के ऊपर अर्जुन जी ने चर्चा की। तो कोई आदमी सोच सकता है कि अर्जुन तो बहुत महान है या उनकी बातें कितनी अच्छी हैं, लेकिन फिलहाल युद्ध की सिचुएशन में ये सब बातें करने को भगवान ने कूड़ा करकट कहा। भगवान ने कहा तुम्हारे मन में ये कलमश, कलमश, वेरी बैड थिंग, ये कलमश आया कहाँ से? गंदगी, अज्ञान। यह उस मनुष्य के लिए तनिक भी अनुकूल नहीं है जो जीवन के मूल्य को जानता है। अरे तुम तो पढ़े लिखे हो, अर्जुन ने खुद भी कहा था कि मैंने गुरु परंपरा से अध्ययन किया है। बोले तुम तो पढ़े लिखे हो, जीवन के मूल्य को समझते हो, तुम समझते हो कि जीवन क्या है, आत्मा क्या है, परमात्मा क्या है, भगवान क्या है, जीवन का लक्ष्य क्या है।
सब समझते हो, जीवन के मूल्य को जान, तुम्हारे तुम तुम्हारे मुंह से ये सब बातें, तो ये उस मनुष्य के लिए तनिक भी अनुकूल नहीं है जो जीवन के मूल्य को जानता हो। इससे उच्च लोक की नहीं अपितु अपयश की प्राप्ति होती है। आमतौर पर यह माना जाता है कि जो मनुष्य सात्विक जीवन जी रहा है, भक्ति कर रहा है, अगर वो अनुकूल पूरी तरह से सही से भक्ति करेगा, भगवान के अंदर समर्पित होना चाहेगा, तो मोक्ष की प्राप्ति होगी, नहीं तो एटलीस्ट स्वर्ग तक तो जाएगा, उच्च लोक। तो भगवान बोले, मतलब कहने का मतलब यह है कि भाई इससे तेरे को कुछ प्रोग्रेस नहीं मिलनी है, कोई फायदा नहीं होना तेरे को, रादर अपयश, बेइज्जती होगी तेरी। आगे भगवान बताएंगे भी इस अपयश को कि कैसे अपयश मिलेगा। तो भगवद गीता की, भगवान की इंस्ट्रक्शंस की शुरुआत हो चुकी है। क्लियरली भगवान ने देखिए टू द पॉइंट बोला, कलमश, क्रिटिसाइज किया अर्जुन को, ये भी कहा कि तुम मूल्य को जानते हो। तो ऐसे हम भी कितने लोग हैं जो पढ़े लिखे हैं फिर भी कुछ भी ऊटपटांग करते हैं। तो यानी एक तरह से भगवान हमें बोले, अरे तुम ये सब हरकतें क्यों कर रहे हो, या ये सब बातें कैसे सोच सकते हो, तुम तो समझदार हो, पढ़े लिखे हो, और इस सबसे अपयश की प्राप्ति हो सकती है। तो भगवद गीता का हर श्लोक हमें हमारे जीवन में कैसे जीना है उसके लिए प्रेरणा देता है। ये हमारे ऊपर है कि हम उसमें से कितना अडॉप्ट करना चाहते हैं। ठीक है, इस वीडियो में इतना ही। आपसे प्रार्थना, आप हो सके तो इस वीडियो को एक आध व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर फॉरवर्ड करें, और अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, सारी वीडियोस और भी हम अनेक विषयों पर वीडियो बना रहे हैं, तो आप हमारी व्हाट्सएप कम्युनिटी से जुड़ने के लिए अपना नंबर, इस वीडियो में जो नंबर दिया गया है उस पर व्हाट्सएप कीजिए अपना नाम, और इससे हम आपको अपनी व्हाट्सएप कम्युनिटी से जोड़ लेंगे। हरे कृष्णा।